हेलो एवरीवन, GyanJag के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में ग्रेजुएट एप्टिट्यूड test GAT-B exam के बारे में। तो यह एग्ज़ाम GAT-B exam किस लिए कंडक्ट कराया जाता है, क्या होता है, इसके बारे में हम जानते हैं। तो यहाँ आप देख रहे होंगे क्लियर यहाँ पर मेंशन है कि eligibility test for admission for DBT supported PG program in biotechnology. तो यहाँ पर क्या होता है कि यह टेस्ट जो DBT supported PG पाठ्यक्रम होते हैं, PG programme होते हैं, उनमें एडमिशन के लिए यह टेस्ट कराया जाता है। और इसी टेस्ट के आधार पर जो स्कोर प्राप्त होते हैं उनके बेसिस पर अलग अलग इंस्टीट्यूट में आपको एडमिशन दिया जाता है। तो यहाँ आप देख सकते होंगे MSc biotechnology, MSc agricultural biotechnology, MVSc, MTech biotechnology और MSc और उनके अलाइड एरियाज़ में एडमिशन के लिए यह टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है। पूर्व में यह test Jawaharlal Nehru university JNU New Delhi के द्वारा CEEB के नाम से कराया जाता था, combined entrance examination for biotechnology के नाम से कंडक्ट कराया जाता था। लेकिन अब यह एग्ज़ाम GAT-B के नाम से कंडक्ट कराया जाता है 2020 से, जो कि रीजनल सेंटर फॉर बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा कंडक्ट कराई जाती है। 2022 का नोटिफिकेशन अभी रिलीज़ नहीं हुआ है, लेकिन जल्द ही 2022 का नोटिफिकेशन रिलीज़ होने वाला है। तो आप जितने भी फाइनल ईयर में स्टूडेंट होंगे वो अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। देखते हैं बाकी और आगे क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज हैं उनके बारे में। तो यहाँ GAT-B exam आपको सभी को पता चल गया कि DBT supported PG programme में एडमिशन के लिए कंडक्ट कराया जाता है। तो यहाँ हम लोग बात करें मेन अभी एलिजिबिलिटी के लिए बात करते हैं, क्या एलिजिबिलिटी होती है। तो यहाँ एलिजिबिलिटी की बात करें कि कौन स्टूडेंट बैठ सकते हैं इस एग्ज़ाम में। तो ठीक है, BSc biological science, BSc biological science की जो स्टूडेंट है वो एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। मतलब आपके पास BSc की डिग्री होनी चाहिए, चाहे वह BSc botany हो, जूलॉजी हो, ऑनर्स हो, या फिर आपका प्लेन BSc हो, BSc microbiology हो, BSc biotechnology, आपके पास BSc की डिग्री होनी चाहिए। वही स्टूडेंट इस एग्ज़ाम फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। साथ ही साथ ऐसे स्टूडेंट जो अपने ग्रेजुएशन के, अपने BSc course के डिग्री के लास्ट ईयर में होंगे, अभी अगर 2022 में जो अभी लास्ट ईयर में होंगे वो भी क्या कर सकते हैं, इस एग्ज़ाम फॉर्म को भर सकते हैं। जो 2022 में नोटिफिकेशन रिलीज़ होगी उस फॉर्म को क्या कर सकते हैं, भर सकते हैं। तो ये तो हो गया बेसिक क्वालिफिकेशन कि आपको इस एग्ज़ाम में बैठने के लिए या एग्ज़ाम देने के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए।
नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं detail of GAT-B examination. तो GAT-B examination में क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या टाइम ड्यूरेशन होता है। तो यहाँ टोटल यह एग्ज़ाम टोटल 180 मिनट का होता है और मतलब 3 आवर्स का, 3 घंटे का होता है ये। और जो पेपर होता है वो दो पार्ट में बटा होता है। पार्ट ए में 60 कंपलसरी क्वेश्चन होते हैं जो कि मल्टीपल चॉइस नेचर के होते हैं, जो आपके 10+2 लेवल तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें आपको physics, chemistry, mathematics and biology से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। पार्ट ए में ध्यान रखिए 60 क्वेश्चन जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी से पूछे जाएंगे। हर एक करेक्ट आंसर में आपको 1 मार्क्स दिए जाएंगे। अगर आप करेक्ट आंसर देते हैं तो 1 मार्क्स, और वहीं आप अगर आपका आंसर अगर निगेटिव होता है, मतलब यहाँ पर निगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान है, अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो हाफ मार्क्स कटेंगे, तो आधे नंबर वहाँ से कट जाएंगे। तो ये था पार्ट ए। नेक्स्ट देखते हैं पार्ट बी के बारे में। तो पार्ट बी में क्या होंगे, पार्ट बी में भी टोटल क्या होंगे, 100 क्वेश्चन होंगे। पार्ट बी में टोटल 100 क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आपको 60 क्वेश्चन क्या करना है, 60 क्वेश्चन बनाना है 100 में से। और ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे, तो basic biology, life science, biotechnology और उनके अलाइड एरिया, यानी सब्जेक्टिव पार्ट से क्वेश्चन आएंगे। इसके सिलेबस के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, तो उसी सिलेबस से आपका क्या है, सब्जेक्टिव पार्ट या पार्ट बी आने वाले हैं। तो टोटल 100 क्वेश्चन, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ आपको 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। अगर आप सही आंसर देते हैं तो हर एक क्वेश्चन पर आपको 3 मार्क्स मिलेंगे, और वहीं निगेटिव मार्क अगर आपका आंसर गलत होता है तो यहाँ भी निगेटिव मार्किंग का प्रावधान है, आपको 1 मार्क्स आपके क्या होंगे, 1 मार्क्स कटेंगे, ठीक है, डिडक्ट होंगे। नेक्स्ट हम लोग आगे देखते हैं कुछ और इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो यहाँ पर क्या है, रिजर्वेशन पॉलिसी भी लागू है। तो जैसा कि ये ST, SC और OBC तथा EWS जितने भी कैंडिडेट हैं उन सभी के लिए यहाँ पर रिजर्वेशन का भी क्या है, प्रावधान है। ध्यान रखिए, मैं यहाँ कुछ चीज़ बताना भूल गया कि आपका कम से कम 55% आपके ग्रेजुएशन में होनी चाहिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं स्टूडेंटशिप। अगर आप यह एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं और आपका अच्छी रैंक आ जाती है, अगर आपको एडमिशन मिलता है तो आपको क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि अगर आप MSc biotechnology और उनके अलाइड एरियाज़ में क्या एडमिशन लेते हैं तो आपको 5000 रुपये पर मंथ, ठीक है, 5000 रुपये पर मंथ की स्टूडेंटशिप मिलेगी, आपको इतनी स्कॉलरशिप मिलेगी। अगर आप एग्रीकल्चरल बायोटेक्नोलॉजी में एडमिशन लेते हैं तो 7500 रुपये पर मंथ, और MTech या MVSc programme में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो 12,000 रुपये, 12,000 पर मंथ आपको क्या मिलेगा, स्टूडेंटशिप या स्कॉलरशिप मिल सकती है।
मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जैसे ही नोटिफिकेशन रिलीज़ होगा, अभी 2022 की नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं हुई है, जैसे रिलीज़ होगा आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो जो फीस स्ट्रक्चर होता है 1000 रुपीज़ होते हैं जनरल कैंडिडेट के लिए, 1000 रुपये जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए, और वहीं ST, SC और EWS और डिफरेंशिएबल कैंडिडेट के लिए 500 रुपीज़ क्या होती हैं, फीस होती है। आगे बात करते हैं कुछ चीज़ों के और बारे में। तो यहाँ आप देख सकते हैं होंगे ये अभी तक नोटिफिकेशन रिलीज़ नहीं हुआ है। जैसे ही नोटिफिकेशन रिलीज़ होगा आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। हमारे चैनल पर आप बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। यहाँ आप देख सकते होंगे कि कौन कौन से इंस्टीट्यूट क्या हैं पार्टिसिपेट कर रहे हैं डीबीटी सपोर्टेड प्रोग्राम में। तो यहाँ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कुछ यूनिवर्सिटीज़ के बारे में जो कि एडमिशन देती हैं डीबीटी सपोर्टेड पीजी पाठ्यक्रम में या पीजी प्रोग्राम में। तो यहाँ आप देख सकते होंगे बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, ठीक है। ये पूरी की पूरी लिस्ट है। आपको यह लिस्ट आरसीबी डीबीटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी। तो यहाँ लिस्ट आप देख सकते हैं बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जो क्या करते हैं, डीबीटी सपोर्टेड पीजी पाठ्यक्रम में एडमिशन देते हैं GAT-B के स्कोर के बेसिस पर। तो बहुत सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी और उसके अलावा और भी कई सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं जो क्या करती हैं, एडमिशन देती हैं डीबीटी सपोर्टेड पीजी पाठ्यक्रम में। तो टोटल आप यहाँ देख सकते हैं, टोटल 1227 सीटों पर एडमिशन 2021 तक होता था। हो सकता है इस ईयर क्या हो, कुछ इंस्टीट्यूट और बढ़ें और सीटों की संख्या में कुछ और वृद्धि हो। बाकी आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको सिलेबस के बारे में डिटेल जानकारी चाहिए तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो के कमेंट बॉक्स पर अपना क्वेरीज टाइप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह की अपडेट मिलती रहे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।